जय हिंद दोस्तों। दोस्तों मैं मनोज सिंह अगेन एक बार रिटर्न से रिलेटेड रिटर्न से रिलेटेड मैसेज आपको मैं दे रहा हूँ, specially SSC GD staff selection commission, जिसका फुल फॉर्म है staff selection commission SSC GD, जो कि SSC GD वालों का एडमिट कार्ड आना शुरू हो गया है। हमारी एकेडमी में जो भी लड़के दीपावली के उपलक्ष्य में या उसके अवसर पे, त्यौहार पे गए हैं, उनसे मेरा ये रिक्वेस्ट है बहुत जल्दी से जल्दी, कल संडे है, संडे के शाम तक एकेडमी में अपना तुरंत आ जाएं, क्योंकि अपने लोगों के पास टाइम बहुत कम बचा है। अभी जो छूटा कोर्स वगैरह है हमें पूरा करना है। आप लोगों का एडमिट कार्ड आ गया है, इसमें कई लड़कों का, मेरे ही एकेडमी के कई लड़कों का ऐसा डेट आया 16 तारीख और 18 तारीख का डेट आ गया है, इवन नवंबर महीने में। तो दोस्तों जिनका 16 से 18 तारीख का डेट है वो तो तैयारी बहुत ज़ोर शोर से करें ही करें, साथ में उन लोगों के लिए जो कन्फ्यूजन में थे कि SSC GD का डेट टल गया है, ऐसा कुछ भी नहीं है, भर्ती ज़ोरों शोरों पर सारी आ चुकी हैं और SSC GD का डमी डमी एडमिट कार्ड आ चुका है। फाइनली जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड होगा वो आपको डेट 4 दिन पहले मिल जाएगा और आपका जो सेंटर है, स्कूल है, आपको फाइनली डेट से 4 दिन पहले वो क्लियर होगा। ये ऐसा होता है कि आप लोग बहुत पहले, अगर आपको स्कूल कॉलेज अगर दे दिया जाता कि आप किस जगह आपका सेंटर जा रहा है, किस जगह आपका पेपर होने वाला है, तो कहीं ना कहीं आजकल जो जितने सेटिंग मैटर है वो एक्टिव हो जाते हैं और उस एक्टिव की वजह से बहुत सी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, उन लोगों को नुकसान हो जाता है जो रियल में पढ़े लिखे होते हैं। फ़ायदा उनको होता है जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं, सेटिंग के चक्कर में घूमते हैं, पैसे से अपना काम चला लेते हैं। फ़िलहाल में सर, सरकार की तरफ से ये जो कवायद है बहुत अच्छी अच्छा है और ये होना भी चाहिए। जो लड़का पढ़ाई कर रहा है उसको उसका फ़ायदा मिलना चाहिए। ये बड़ा अच्छा एक सब्जेक्ट है कि एजुकेशन जो आपका जो सेंटर है वो 4 दिन पहले शो कर रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। एक महीने का डेट आ रहा है, आप ध्यान होना चाहिए। 16 तारीख से लेके हम कई लड़कों का 18, कोई 25, कोई दिसंबर में 20 तारीख तक हमारे एकेडमी के लड़के उनका डेट आया हुआ है। और ये सारे लड़के जल्दी से जल्दी एकेडमी में एंट्री ले लें। और इसके अलावा ये देख लीजिए हमारे पास कुछ इस तरीके एकेडमी में जिनका एडमिट कार्ड आया, ये देखिए SSC GD का एडमिट कार्ड ये आपके सामने आ चुका है।
ये सूरज कुमार, ये जो लड़का बैठा हुआ है हमारे पास, इसका, इस लड़के का एडमिट कार्ड है, आ गया इसका? सूरज कुमार और राम बाबू दो लड़के हैं, इन लोगों का एडमिट कार्ड आ चुका है और फर्स्ट में ही है इन लोगों। इसके साथ साथ इन लड़कों के साथ और भी जो हमारे एकेडमी में यूपीएसआई गर्ल्स बॉयज़ जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी खुशखबरी आ चुकी है। इसी महीने की 12 तारीख से उनका भी आ, आ चुका है सब कुछ, वो भी प्रॉपर पेपर के लिए रेडी हो जाएं। SSC GD के साथ साथ यूपीएसआई ये भी अपने आप को एक्टिव मोड में हमेशा रखें, वो भी जो गए हैं छुट्टी पे तुरंत आ जाएं। इसके अलावा खुशखबरी है उत्तर प्रदेश पुलिस यूपीपी, यूपीपी के लिए भी बहुत अच्छी खबर है कि उनका भी 12 तारीख तक, नवंबर में 12-14 तारीख तक उनका भी नोटिफिकेशन आने वाला है। उत्तर प्रदेश सरकार एक्टिव हो चुकी है इस चीज़ को लेकर, और जो कई दो चार साल से जो इंतज़ार कर रहे थे यूपीपी वाले लड़के, उनके लिए एक खुशी का लहर है। उनका भी इसी महीने के लास्ट में varanasi defence academy class start कर देगी। इसके अलावा SSC GD के जितने लड़के वाराणसी डिफेंस एकेडमी में हैं ये डायरेक्ट कन्वर्ट हो जाएंगे उत्तर प्रदेश पुलिस में। ये लड़के फिजिकल के साथ साथ SSC GD वाले लड़के जो तैयारी कर रहे थे ये पेपर देकर वापस उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए इसी एकेडमी में शिफ्ट हो रहे हैं। तो लड़के एकेडमी दोबारा छोड़ नहीं रहे हैं, यूपीपी के लिए वो हो चुके हैं। और इसके अलावा आइए मैं अपने एकेडमी के दो लड़के जिनका एडमिट कार्ड आ गया है इन दोनों लड़कों से मिलाता हूं और यहाँ की क्या तैयारी है इसके बारे में मैं आपको इनसे रूबरू कराता हूँ। हेलो सूरज, क्या नाम है तुम्हारा?
सूरज कुमार।
सूरज कुमार, ओके।
जी सर।
बेटा घर कहाँ है आपका?
बिहार का रहने वाला हूँ, वैशाली ज़िला से।
ओके, बिहार वैशाली। आप कितने महीने से यहाँ पे हैं?
सर दो महीने।
दो महीने। क्या है यहाँ का रहने खाने और पढ़ाई का सिस्टम क्या है, थोड़ा सा कैमरे के सामने आप।
देखिए सर, यहाँ का सर रिटन का जो है सिस्टम बहुत अच्छी है।
जी।
और जो मैथ का है, मैथ सर यहाँ आकर मैं बहुत मैथ को अपना बहुत अच्छी तरह से सीख पाया हूँ सर।
अच्छा अच्छा।
और सर बहुत ज़्यादा हम यहाँ पे रिटन में पहले तो इन्वॉल्व हम नहीं कर पाते थे, लेकिन सर अब बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है रिटन में।
जी।
और जहाँ तक यहाँ फिजिकल में सर तो मेरा तो बहुत ख़राब थी सर, छः बीस टाइमिंग जाती थी और मैंने एक महीना में यहाँ पाँच बीस टाइमिंग दिया हूँ।
हम्म हम्म। गुड, बहुत अच्छी बात है। और क्या आप संतुष्ट हैं इस एकेडमी से? ऐसा लगता है नहीं बिहार इतना दूर से आए हैं।
सर बहुत ज़्यादा।
देखिए ये, ये पूर्वांचल बिहार और झारखंड के लिए एक, एक ऐसी एकेडमी है जो ब्रेक कराती है।
जी।
तो क्या आप बिहार से आके अदर स्टेट उत्तर प्रदेश में अपने ही लैंग्वेज में आकर क्या आप खुश हैं, या ऐसा तो नहीं है कि नहीं लगता कि हम पता नहीं कहाँ आ गए हैं, इस तरीके की कोई घटना?
जी सर बहुत खुश हूँ। नहीं सर बहुत खुश हूँ।
बहुत खुश हो, ओके। तो मतलब खाने पीने से और फिजिकल साइड से?
सर फिजिकल साइड से सर यहाँ फिजिकल के लिए सर बहुत अच्छी है। खाने के मामले में हम कहेंगे हर एकेडमी की अपेक्षा ये एकेडमी खाने के मामले में बहुत अच्छी है सर।
अच्छा, मतलब कि ऑल साइड संतुष्ट हो।
जी सर।
ओके, ठीक है। क्या डेट आया आपका एडमिट का?
सर अठारह नवंबर।
अट्ठारह नवंबर। अट्ठारह नवंबर का आपका डेट, अट्ठारह नवंबर तो आ चुका है।
जी सर।
ओके, उसके बाद क्या <clears throat> SSC GD के बाद क्या फिर घर जाना है क्या विचार है क्या?
नहीं सर, यूपी पुलिस की तैयारी करनी है। जस्ट SSC GD का एग्ज़ाम दूंगा और जस्ट एक दो दिन बाद मैं यूपी पुलिस की तैयारी में लग जाऊंगा।
ओके, शाबाश, ठीक है। ये सूरज कुमार का ओपिनियन था। और आइए दूसरा लड़का में राम बाबू है, जो कि इनका भी एडमिट कार्ड का डेट आ चुका है। आ, क्या नाम बेटा आपका?
सर राम बाबू मोर।
ओके, कैमरे के सामने बताओ। और राम बाबू मर, कहाँ से हो आप?
राम राम बाबू मोर। सर घोरावल ज़िले से हैं सोनभद्र से हैं।
घोरावल, सोनभद्र, घोरावल जिला।
घोरावल ज़िले।
ओके, आपको कितना टाइम हो गया यहाँ पे तैयारी करते हुए?
सर डेढ़ महीने।
डेढ़ महीने। आप स्पेशली किस चीज़ की तैयारी कर रहे हो?
Sir S S C G D.
S S C G D. Anup इधर से लो थोड़ा इसको। SSC GD क्या है आपको यहाँ रिटर्न वगैरह क्या समझ में आता है कि एक नॉर्मल कोचिंग सेंटर से, या आपको ऐसा लगता है कि नहीं एक्चुअली मैं पढ़ाई के लिए घर छोड़कर एकदम शांत जगह चले जाना है एक एकेडमी में जो कि एकदम घर द्वार से मतलब नहीं रहे, सिर्फ पढ़ने पढ़ने पर फोकस हो, तो क्या वो चीज़ मिलती है आपको यहाँ पे?
हाँ सर। रही बात सर रिटर्न के लिए रिटर्न मान लीजिए हम एक डेढ़ महीने हुआ रिटर्न मेरा बहुत कमज़ोर था पढ़ने में बहुत कमज़ोर थे हम।
हाँ।
मैथ जो है सर मेरा बहुत यहाँ अच्छा सोल्यूशन मिला है हमें।
हम्म।
मैथ का जो है रिज़ल्ट मेरा बहुत अच्छा है इस समय और मैं S S C G D के लिए पेपर देने के लिए तैयार हूँ इस समय।
हम्म। ओके, आगे यहाँ आप लोगों को फिजिकल भी मिल जाता है, रिटर्न भी मिल जाता है, और आप लोग घर से दूर आकर भी एक मतलब कि अपने आप को कम, क्या कंफर्टेबल महसूस करते हो?
यस सर। हाँ यस सर घर का सर महसूस ही नहीं होता है हम लोग की घर है कि एकेडमी है।
ओके, तो बाकी खाने वगैरह से आप संतुष्ट हैं?
हाँ सर खाने संतुष्ट हैं।
ऐसा कोई कमी vda के अंदर, ऐसा कोई कमी, देखिए कमी होना बहुत अच्छी बात है।
नहीं।
मैं बोलता हूँ कि अगर इंसान के अंदर सब कुछ आ गया तो इंसान ख़त्म हो जाता है, और मैं बोलता हूँ कि मेरे में आप कमी निकालिए ताकि मैं उस कमी को पूरा करूं। और क्या है vda के अंदर ऐसा कोई पार्ट आपको रहने, खाने, तैयार होने, पढ़ने, दौड़ने, एनीवे आपका मन नहीं लगना क्लासरूम से, ए, कोई भी एक ऐसा चीज़ है जिससे आप असंतुष्ट हों? अगर असंतुष्ट हों तो बताइए, उसको मैं इम्प्रूव करूंगा।
नहीं सर हम सब चीज़ से खुश हैं।
खुश हैं?
Yes sir.
और आगे इसके जस्ट पेपर के बाद कब का डेट है आपका?
सर छः दिसंबर।
छः दिसंबर। ध्यान दीजिएगा, एक लड़के का 18 नवंबर है और खोलकर मैं दिखा सकता हूँ, फिलहाल मैं ये लैपटॉप मेरे सामने है, आप एक चीज़ आपका मैं सूरज का दिखा दिया हूँ, एक का 18 नवंबर है और एक का 6 दिसंबर। ऐसे बहुत से लड़के हैं, सिर्फ दो लड़कों को मैंने आपके सामने एक प्रमोट किया है, बाकी ऐसे पूरे लड़के हैं, पूरी क्लासरूम भरी है जिनका कोई ना कोई इसी इन्हीं महीनों के बीच में डेट है।
तो आ, मैं गुजारिश करूंगा उन लोगों से जो तैयारी कर रहे थे, और बाकी इसके अलावा indianarmy, पुलिस, सभी लोगों का भर्ती तकरीबन सरकार ओपन कर चुकी है। अब धीरे धीरे सारी भर्तियां खुल चुकी हैं और खुल रही हैं। और indianarmy के बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अगर उत्तर प्रदेश में अगर कोई भर्ती आएगी तो वाराणसी बीआरओ की ही भर्ती आएगी, ये ध्यान देना। मतलब मेरे कहने का मतलब है उत्तर प्रदेश को ब्रेक करने वाली वाराणसी बीआरओ पूरे उत्तर प्रदेश को ब्रेक कर रखी है। सरकार को भी सोचना पड़ेगा कि मैं पहले बनारस की भर्ती दूं, उसके बाद कहीं पूरे पूर्वांचल से हटकर उनको सोचना पड़ेगा। तो ये पूर्वांचल के लोगों के लिए एक अच्छा खुशखबरी है कि अगर पुलिस है, स्टेट गवर्नमेंट अपना ओपिनियन दे रही है, स्टेट गवर्नमेंट अपना भर्ती निकाल ले, तो सेंट्रल गवर्नमेंट इनसे कहीं आगे होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट इनसे कहीं आगे होता है। स्टेट गवर्नमेंट जितनी एक्टिव हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट पूरे देश में अपना काम करती है। जैसे SSC GD, SSC GD एक सेंट्रल गवर्नमेंट की संस्था है, ना कि राज्य राज्य सरकार की है। और सेंट्रल गवर्नमेंट आज के डेट में अगर SSC GD का पेपर करा रहा है तो ये मान कर चलिए कि अब सारे मैटर पे एक्टिव हो रही है। जब तक कंफ्यूजन था, जब तक एडमिट कार्ड नहीं था, आ जाएगा, डेट टल जाएगा, बहुत सी चीज़ें थी, लेकिन नहीं, कोरोना ख़त्म हो गया, कोविड का वो प्रकोप थोड़ा सा कम हो गया, सरकार भी उठना चाह रही है, एक्टिव होना चाह रही है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए सरकार एक्टिव है और हमारे लड़के भी एक्टिव हैं। और जो जहाँ कहीं भी पढ़ाई कर रहे हो दोस्तों, जो जहाँ कहीं भी पढ़ाई कर रहे हो, आपके पास टाइम बहुत कम है और आप लोग अच्छे से पढ़ाई करो और पेपर दीजिए आप। और SSC GD के लिए भी कभी फिजिकल की ज़रूरत पड़ती है उन लड़कों को कि जो लड़के SSC GD की पेपर दे रहे हैं उनको पेपर देने के बाद कॉन्फिडेंस लेवल उनका हाई होना चाहिए कि नहीं मैंने पेपर दिया तो मैं फेल होऊंगा पास, और पेपर देते पता चल जाता है। आप लोग SSC GD वाले भी army की अपना फिजिकल की तैयारी करने के लिए vda के अंदर, वाराणसी डिफेंस एकेडमी के अंदर आप एडमिशन ले सकते हैं। हम लोग तत्पर हैं हमेशा रिटन देने के लिए, फिजिकल देने के लिए, जिस तरीके की आपकी रिक्वायरमेंट है, vda हर रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए हमेशा एक्टिव है और हम रहते हैं। देश के अंदर ऐसा कोई फिजिकल नहीं है जो सरकारी संस्था से जुड़ी हो और हम उसका फिजिकल ना देते हो, ऐसा कोई फिजिकल ही नहीं है। चाहे कोई विभाग हो, चाहे कोई भी विभाग हो, उसका फिजिकल हम लोग पक्का देते हैं। चाहे लॉन्ग जंप हो, चाहे हाई जंप हो, चाहे रस्सा हो, चाहे बीम हो, चाहे running हो, ऑल साइड, ऑल साइड का फिजिकल हम लोग देते हैं।
उन लोगों के लिए जो यूपीपी की तैयारी करने वाले हैं एक दिसंबर से पहले, ये वो मैं उसका ऑलरेडी एक वीडियो बनाऊंगा कि हम लोग उत्तर प्रदेश पुलिस का बैच कब शुरू करते हैं और विथ फिजिकल के साथ शुरू करेंगे। One time physical, two time written के साथ हम लोग उत्तर प्रदेश का यूपीपी का बैच शुरू करेंगे। तो उन लड़कों के लिए एक खुशखबरी रहेगा और एक्टिव रहेंगे एडमिशन लेने के लिए। और इसी के साथ दोस्तों मैं आपको आपसे विदा लेना चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।